सब्सक्राइब कीजिए एक्स्ट्रीम होविस चनल को और बेल आइकन दबाएए सबसे पहले वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तों एक्स्ट्रीम होविस में आप सबका स्वागत है आज हम बनाएंगे पिज़ा तो वीडियो देखिए और आप भी जानिए सबसे पहले पिज़ा का बेस बनाने के लिए हम पिज़ा का डोर रेडि करके लेंगे इसके लिए मैंने चार कप मेरा लिया है एक बड़ा चमच ड्रा इस्ट, नमक स्वात के अनुसार, चीनी और एक बड़ा चमच तेल तो सबसे पहले हम इस्ट को एक्टिवेट करके लेंगे इसके लिए मैंने हलका गुन-गुना पानी करके इसमें एक चमच नमक, चीनी और ड्रा इस्ट डाल दिया है अब हम इसको 10 मिनट तक एक्टिवेट करने के लिए रख देंगे 10 मिनट बाद इस्ट एक्टिवेट हो गया है तो अब हम पिज़ा का दो बनाएंगे इसके लिए एक बार इसको अच्छे से मिला कर लीजिए डो बनाने के लिए एक बड़ी बर्कन में मेधा डाल दीजिए इसमें अब एक बड़ा चमच तेल डाल दीए और जो हमने इसको एक्टिवेट करके लिया था वो मिक्सर भी इसमें डाल दीजिए अब इसको अच्छे से मिक्स करके सौफ्ट डो बना के लिजिए अगर जरूरत हो तो आप इसमें थोड़ा पानी एड़ कर सकते है इदेखिए अब मैंने इसका स्मूथ डो बना कर लिया है अब हम इसे दो घंटे तक ढख कर रख देंगे दो घंटे बात पिज़ा काड़ो फूल कर बन गया है इदेखिए तो एक बारे से अच्छे से मिक्स करके मसल लिजिए पिज़ा बेस बनाने के लिए हम पिज़ा डो लेकर बेलन से इसको रौन शेप में बेल लेते है इसको थोड़ा ठीक ही बनाना है इदेखिए अब नहीं आपर बेस बना दिया है तो अब हम इसे प्लेट पर निकाल लेते हैं प्लेट पर डाल कर बेस के किनारों को आप हलका सा प्रेस करके लिजिए ताकि जब हम इस पर सॉस डालेंगे वो बाहर नहीं आ पाएगा अब हम एक फोख लेकर पिज़ा बेस पर छेज बना कर लेंगे यहां पर मैंने लिया है स्विट कॉन प्रैस को मैंने राउन शेप में कट किया है टेमेटो पनीर के मैंने लंबे और पद्ले स्लाइसिस कट किया है और एकानो और चिली प्लच पिज़ा बेस पर लगाने के लिए मैंने टेमेटो केचप लिया है और यह है मोजरेला चीज अब हम पिज़ा बेस पर टेमेटो केचप स्प्रेड करके लेंगे और इसको अच्छी तरीके से स्प्रेड करके इस पर हम टॉपिंग्स डाल कर लेंगे अगर आप यहाँ पर सिम्ला मिर्च आप यूज़ करना चाहते हो तो सिम्ला मिर्च भी डाल सकते है अगर आपको मश्रूम पसंद है तो मश्रूम भी आप डाल सकते है यह देखिए इस तरीके से मैंने इसको डाल दिया है अब हम इस पर चिली फिलक्स डाल कर लेते हैं थोड़ा सा ओरेगानो इस पर स्प्रेड कर के लिजे और अब इस पर मोजरेला चिस स्प्रेड कीजे अब हम पिज़ा को ओओन में बेक करके लेंगे मैंने ओओन को पहले से प्री हीट करने के लिए रख दिया था ओओन को मैंने कन्विक्शन मोड पर 180 डिगरी पर 20 मिनिट के लिए सेट कर दिया है तो अब हम इसमें पिज़ा बेक करने के लिए रख देते हैं अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और आने वाले वीडियो देखने के लिए हमारा चनल सब्सक्राइब कीजिए 20 मिनट बाद पिज़ा रेडी हो गया है तो मिलते हैं अगले वीडियो में मार वीडियो में अगले आने टाने दिव देतल इास के लिए भादेब कीजिए ऑरे वीडियो में लादे bureaucracy